Hello friend, welcome back to my YouTube channel. Friend, आज हम बेबी के लिए umbrella frock बनाना बताएंगे, कटिंग एंड stitching. हमने फैब्रिक के दो पीस लिए जिसकी लंबाई है साढ़े नौ इंची, चौड़ाई है चौदह इंची। इसके बाद हम फैब्रिक को फोल्ड करेंगे। फैब्रिक हमारा फोर फोल्ड हो गया है। शोल्डर का निशान हम साढ़े चार इंच पर लगाएंगे। आर्म होल का निशान हम चार इंच पर लगाएंगे। सीधी लाइन खींचेंगे, ऐसे लाइन खींचेंगे, आर्म होल की गुलाई कर देंगे। नेक की चौड़ाई हम दो इंच लेंगे, नेक की लंबाई हम तीन इंच लेंगे। एक बॉक्स तैयार करेंगे, नेक की गुलाई करेंगे। इसके बाद चेस्ट का निशान लगाएंगे। जितनी हमारी चेस्ट है उसे चार से डिवाइड करेंगे। चेस्ट का निशान हम सात इंच पर लगाएंगे। ऐसे हम कमर के निशान छः इंच पर लगाएंगे। दोनों निशान को हम आपस में मिलाएंगे। जैसे हमने निशान लगाया है वैसे हम इसकी कटिंग कर देंगे। फ्रेंड, अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करिए। फ्रेंड, हमारे टॉप पार्ट की कटिंग हो गई है। ओपन करके देखेंगे, ये हमारे दोनों पल्ले हैं। बैक वाला पल्ला लेंगे, नेक के सेंटर में हम दो इंची पर निशान लगाएंगे। जैसे हमने निशान लगाया है वैसे हम इसकी कटिंग कर देंगे। फ्रेंड, इसकी कटिंग हो गई है। फैब्रिक के दो पीस लेंगे जिसकी लंबाई है बीस इंची, चौड़ाई भी है बीस इंची। फैब्रिक को हम ट्रायंगल में फोल्ड करेंगे। फैब्रिक हमारा ट्रायंगल में फोल्ड हो गया है। फैब्रिक हमारा फोर फोल्ड हो गया है। ये ओपन साइड है, इस साइड वाली बंद साइड है। टॉप पार्ट को इसी के ऊपर उठा के अच्छे से हम सेट करेंगे, रखेंगे। जहाँ पर हमने टॉप पार्ट रखा है वहाँ पर हम चौक से निशान लगाएंगे। इंची टेप को ऊपर की साइड रखेंगे, बारह इंची पर ऐसे निशान लगाएंगे, बारह बारह इंची पर। ये हमारा फ्रॉक का घेरा बनेगा। फ्रेंड, वीडियो में क्लियर देख लीजिए, जैसे निशान लगा रहे हैं वैसे ही लगाइए। सभी निशान को हम आपस में मिलाएंगे। इसके बाद टॉप पार्ट को उठा के हम साइड में रखेंगे। जैसे हमने निशान लगाया वैसे हम इसकी कटिंग कर देंगे। हमारे घेरे वाले पल्ले की कटिंग हो गई है। ओपन करके देखेंगे, ये देखिए फ्रेंड, जो हमने दो इंची का निशान लगाया है, वैसे हमने फैब्रिक में दो इंची का कट लगाया है। फैब्रिक को तीनों साइड से फोल्ड करके हम स्टिच कर देंगे। जहाँ पर हमने दो इंची का निशान लगाया, उसी के ऊपर फैब्रिक को अच्छे से सेट करके रखेंगे और स्टिच करेंगे। फ्रेंड, हमारी स्टिच हो चुकी है। अब इसमें हम छोटे छोटे कट लगाएँगे। कट लगाने से बहुत अच्छी फिनिशिंग आती है पलटने के बाद। नेल से हम फैब्रिक को प्रेस करके पीछे साइड टर्न कर देंगे और इस पर हम स्टिच करेंगे। फ्रेंड, हमारी स्टिच हो चुकी है। पल्ले को अच्छे से सेट करके रखेंगे और कंधी पर हम स्टिच करेंगे। फ्रेंड, हमारी कंधी पर स्टिच हो चुकी है। एक और ये भी पट्टी लेंगे, उसको आगे साइड से फोल्ड करेंगे और नेक में राउंड में ऐसे लगाते हुए पट्टी को जाएंगे एक बराबर में। आगे की साइड पट्टी को फोल्ड करके स्टिच कर देंगे। फ्रेंड, हमारी स्टिच हो चुकी है। इसमें भी छोटे छोटे कट लगाएंगे। कट लगाने से बहुत अच्छी फिनिशिंग आती है। सिलाई कटे ना फ्रेंड। एक बार पट्टी को फोल्ड करके पीछे साइड टर्न कर देंगे और स्टिच करेंगे। फ्रेंड, हमारी स्टिच हो चुकी है। एक और ये भी पट्टी लेंगे, आर्म होल पर ऐसे सेट करके रखेंगे। ऐसे हम दूसरे वाले आर्म होल पर भी पट्टी को सेट करके रखेंगे, स्टिच करेंगे। फ्रेंड, हमारी स्टिच हो चुकी है। इसमें छोटे छोटे कट लगाएंगे। फ्रेंड, अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए, ऑल का ऑप्शन सेलेक्ट कीजिए ताकि हमारे आने वाले नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन मिल सके सबसे पहले आपको। फैब्रिक को एक बार फोल्ड करके पीछे साइड टर्न कर देंगे और स्टिच करेंगे। ऐसे दूसरी साइड भी फैब्रिक को एक बार फोल्ड करेंगे और पीछे साइड टर्न कर देंगे और स्टिच करेंगे। फ्रेंड, हमारी स्टिच हो चुकी है। घेरा वाला पल्ला लेंगे। ये पल्ले की रॉन्ग साइड है, ये राइट साइड है। अच्छे से सेट करके रखेंगे। राइट साइड दोनों की अंदर साइड है। ऐसे दूसरे वाला पल्ला भी सेट करके रखेंगे और स्टिच करेंगे। फ्रेंड, हमारी स्टिच हो चुकी है। फ्रेंड, हमारी स्टिच हो चुकी है। पल्ले को ऐसे ओपन करेंगे, दोनों पल्लों को ओपन करेंगे।
फैब्रिक को हम ऊपर साइड करके स्टिच करेंगे, इससे हमारी सिलाई पक्की हो जाएगी। ऐसे दूसरी साइड भी फैब्रिक को ऊपर करके स्टिच करेंगे, इससे हमारी सिलाई पक्की हो जाएगी। फ्रेंड, हमारी स्टिच हो चुकी है। फ्रॉक को हम फोल्ड करके साइड में रख देंगे। फैब्रिक के दो पीस लेंगे, जिसकी चौड़ाई है ढाई इंची, लंबाई है सत्रह इंची। ऐसे दूसरे पीस की भी चौड़ाई है ढाई इंची, लंबाई है सत्रह इंची। एक बार फैब्रिक को फोल्ड करेंगे और स्टिच करेंगे इस पर। ऐसे दूसरे वाले पट्टी को भी हम फोल्ड करेंगे और स्टिच करेंगे इस पर हम। फ्रेंड, हमारी स्टिच हो चुकी है। साइड से एक्स्ट्रा फैब्रिक हम कट कर देंगे। किसी नोकीली चीज़ से इसको हम पलटेंगे। ऐसे हम दूसरी वाली पट्टी भी पलट देंगे। बहुत इजी तरीके से पलटवा जाती है पट्टी। इसके बाद हम फ्रॉक को लेंगे, टॉप पार्ट के पास फ्रॉक के रखेंगे, ऐसे दूसरी साइड भी रखेंगे और फ्रॉक को अच्छे से सेट करके फिटिंग वाली स्टिच करेंगे। फ्रेंड, हमारी फिटिंग वाली स्टिच हो चुकी है। अब नीचे की साइड हम फोल्ड करके स्टिच कर देंगे। हमारा फ्रॉक ना गुलाई में कटा है, इसलिए एक बार फोल्ड करके स्टिच करेंगे। फ्रेंड, हमारी स्टिच हो चुकी है।
एक बार फिर से फोल्ड करके स्टिच करेंगे, इससे हमारी बहुत अच्छी फिनिशिंग आती है। हमारा baby frock बन के तैयार हो गया। इसमें बटन लगाएँगे। बटन लगाने से बहुत अच्छा लुक आता है। अपने बच्चों के लिए ज़रूर ट्राई कीजिए। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करिए। Thank you. फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय।